Hello students, welcome to today's class. तो स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में जो हम आप लोगों के लिए 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज़ लेके आया हूँ। और यहाँ पर देखिए जो क्वेश्चंस हैं काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट आप लोगों के लिए रहने वाले हैं। ये जो है आपके term 2 एग्जामिनेशन के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। तो यहाँ पे जो वीडियो है इसको बहुत ध्यान से देखिएगा। मैंने जो है हर टाइप के क्वेश्चन यहाँ पे रखे हैं, जितने भी आपके सिलेबस के चैप्टर हैं तो मैंने सभी चैप्टर से यहाँ पे क्वेश्चंस को रखा है। और वीडियो को पूरा देखिएगा, जिससे कि इस टाइप के क्वेश्चन जो है अगर आपको बोर्ड exam में मिलते हैं तो आप उनको ईजिली कर पाएँ। और इस वीडियो को जो है जल्दी से ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट के साथ में शेयर कर दीजिए, जिससे कि वो स्टूडेंट भी जो है इसका फ़ायदा ले पाएँ। तो ये जो वीडियो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। इससे पहले जो है कंप्यूटर साइंस की term 2 एग्जामिनेशन के लिए पूरी प्लेलिस्ट मैंने आपको तैयार करके दे दी थी और वहाँ पे देखिए सारे टॉपिक बहुत डिटेल में मैंने एक्सप्लेन किए हुए थे। तो अगर आपने वो प्लेलिस्ट देख रखी है तब भी आपके लिए वीडियो काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होगा, क्योंकि यहाँ पे जो हम क्वेश्चंस को देखेंगे। और साथ ही साथ जो है मैं इससे पहले देखिए आपको OneShot Video भी प्रोवाइड कर चुका हूँ, जिसमें कि मैंने सारे टॉपिक बहुत अच्छे वे में एक्सप्लेन करे थे। तो अगर आप लोगों ने वो OneShot Video नहीं देखा है तो उसको देख लीजिए। तो उस वीडियो को देख लेंगे तो इन क्वेश्चन में ज़्यादा क्लैरिटी आपको मिल पाएगी। और साथ ही साथ मैं आपको देखिए इससे पहले 3 sample paper करा चुका हूँ। एक तो CBSE ने जो sample paper इशू कराया है उसको भी मैं करा चुका हूँ अपने चैनल पे, और उसके अलावा 2 sample paper मैं आपको और करा चुका हूँ, मतलब कि 2 Practice Set मैंने आपको कराए थे। तो वो भी अगर आप लोगों ने नहीं देखे हैं तो देख लीजिए। तो देखिए काफ़ी कुछ जो है मैं चैनल पर ऑलरेडी करा चुका हूँ term 2 exam से रिलेटेड। तो चलिए अब ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं और वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की। तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है व्हाट इज डेटा स्ट्रक्चर। इस क्वेश्चन को जो है आप कई बार पढ़ चुके होंगे कि डेटा स्ट्रक्चर क्या होता है। तो सिंपल सी बात, अभी डेटा स्ट्रक्चर जो है वो एक ऐसा तरीका है जिससे कि आप क्या करते हैं, डेटा को ऑर्गेनाइज करते हैं। और ऑर्गेनाइज करने से मतलब क्या है, जिससे कि उस डेटा को जो है आप बाद में ईजिली एक्सेस कर पाएँ और उस पर जो है कुछ ऑपरेशन परफॉर्म कर पाएँ, मतलब कि इफिशिएंट वे में जो है आप डेटा को एक्सेस कर पाएँ। तो सिंपल वे में डेटा स्ट्रक्चर क्या है, एक वे है ऑर्गेनाइज करने का डेटा को। I hope आप लोग को क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की। तो इसमें देखिए पूछा गया है which data structure follows LIFO structure. कौन सा फॉलो करता है लीफो स्ट्रक्चर? तो इसका आंसर सभी को पता होगा, इसका आंसर हो जाएगा स्टैक। स्टैक डेटा स्ट्रक्चर जो है वो आपका लीफो स्ट्रक्चर फॉलो करता है। इसका मतलब होता है लास्ट इन फर्स्ट आउट। बात करते हैं हम यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की। इसमें पूछ लिया गया है कि भाई स्टैक डेटा स्ट्रक्चर क्या होता है। अब स्टैक की बात कर लेते हैं, भाई स्टैक क्या होता है। तो स्टैक क्या एक बेसिक डेटा स्ट्रक्चर है जहाँ पे क्या होता है, इंसर्शन और डिलीशन क्या होता है एक ही एंड से होता है, और उस एंड को क्या बोला जाता है, टॉप बोला जाता है। मतलब कि टॉप से ही डेटा ऐड होता है और टॉप से ही क्या होता है, डिलीशन होता है। तो इसको जो है आप इस तरीके से भी लिख सकते हैं कि भाई स्टैक डेटा स्ट्रक्चर जो है वो एक ऐसा डेटा स्ट्रक्चर है जो कि आपका लीफो स्ट्रक्चर को फॉलो करता है, और यहाँ पे जो है डेटा इंसर्ट भी एक ही एंड से होता है और डिलीट भी एक ही एंड से होता है। तो ये इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। I hope आप लोगों को ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। देखिए यहाँ पे जो है मैं इंग्लिश में ज़्यादा रीड नहीं करूँगा, मैं जो है आपको क्वेश्चन का मीनिंग समझाने की कोशिश कर रहा हूँ और जो क्वेश्चन है उसका आंसर जो है क्या होना चाहिए वो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, जिससे कि अगर ये क्वेश्चन आता है तो ये जो लैंग्वेज है अगर इसको रट भी लोगे आप तो रटने से क्या होगा, हो सकता है भाई आप भूल जाएँ, लेकिन आप कॉन्सेप्ट को समझ लोगे तो आप उसको अपनी लैंग्वेज में भी लिख सकते हो, मतलब कि मीनिंग को क्लियर कर सकते हो। इसके बाद हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 4 की। तो क्वेश्चन नंबर 4 में बोला गया है what are the basic operation that can perform on stack, मतलब कि कौन-कौन से बेसिक ऑपरेशन है जो कि स्टैक पर आप परफॉर्म कर सकते हैं। तो मैंने आपको बताया था कि स्टैक पर क्या परफॉर्म कर सकते हैं, पुश ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं, पॉप ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं, पीक ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं, या फिर जो हम डेटा को ट्रवर्स करा सकते हैं। ट्रवर्स का मतलब होता है डिस्प्ले कराने से। तो ये कुछ बेसिक ऑपरेशन जो कि आप स्टैक डेटा स्ट्रक्चर पे परफॉर्म कर सकते हैं। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो आपका स्टैक डेटा स्ट्रक्चर से ही है, लेकिन इस टाइप के क्वेश्चन को लेके बच्चों के माइंड में बड़ा कंफ्यूजन है। बच्चे जो है समझ नहीं पा रहे हैं इस टाइप के क्वेश्चन को किस तरीके से अटैम्प्ट करना है, मतलब किस तरीके से इसका सॉल्यूशन करना है। तो इस क्वेश्चन में कुछ भी नहीं है, बहुत ही ईजी क्वेश्चन है। बस आप लोग जो है यहाँ पे इससे डर रहे हो कि इस टाइप का क्वेश्चन है, इसमें करना क्या है, मतलब समझ में पता नहीं क्यों नहीं आ पा रहा है आपको। बहुत ही ज़्यादा बेसिक सी चीज़ है। देखिए मैं बताता हूँ आपको, इस क्वेश्चन को जो है मैं थोड़ा सा डिटेल में एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ जिससे कि जो आपको ज़्यादा क्लैरिटी मिल पाए। देखिए यहाँ पे ये बोला गया है कि आपको क्या करना है, फंक्शन लिखना है ऐड क्लाइंट के नाम से, और क्लाइंट के अंदर देखिए जो फंक्शन है वहाँ पे इन्होंने आर्ग्यूमेंट दे रखा है, मतलब कि पैरामीटर यहाँ पे पास किया हुआ है, और बोला है इन्होंने कि डिलीट क्लाइंट के नाम से भी क्या करना है, आपको एक मेथड लिखना है। मेथड कह सकते हो या फंक्शन कह सकते हो। तो ये दो फंक्शन लिखने हैं और इन दोनों फंक्शन का काम क्या होगा। देखिए ऐड क्लाइंट वाले की अगर हम बात करें तो ये कह रहे हैं कि भाई ऐड करेगा एक न्यू क्लाइंट को, और डिलीट वाले की अगर हम बात करें तो ये क्या करेगा, डिलीट करेगा एक क्लाइंट को। हालांकि यहाँ पे मेंशन नहीं कर रखा है कि कौन सा फंक्शन जो है डिलीट ऑपरेशन परफॉर्म करेगा और कौन सा जो है यहाँ पे इंसर्शन ऑपरेशन परफॉर्म करेगा, मतलब कि डेटा को ऐड करेगा। लेकिन बहुत कॉमन सेंस वाली बात है, जब ऐड क्लाइंट लिखा हुआ है तो इसका मतलब ये फंक्शन से क्या होगा, क्लाइंट को ऐड किया जाएगा, और डिलीट क्लाइंट लिखा हुआ है तो इससे क्या होगा भाई, क्लाइंट को डिलीट किया जाएगा। तो इस तरीके से भी चीज़ों को आपको समझ लेना है। जो क्वेश्चन दे रखा होगा वो इसी तरीके से कुछ क्वेश्चन होगा, हो सकता है थोड़ा बहुत चेंजेस मिले, लेकिन जो है आपको बेसिकली पुश और पॉप ऑपरेशन परफॉर्म करने के लिए बोला जाएगा, मतलब कि डेटा को इंसर्ट करने के लिए और डेटा को डिलीट करने के लिए बोला जाएगा। और यहाँ पे जो आपको लिस्ट डेटा टाइप को कंसिडर करना है, मतलब कि जो स्टैक का इंप्लीमेंटेशन आप करेंगे वो आप करेंगे लिस्ट डेटा टाइप पर। तो ये सारी चीज़ें आपको क्वेश्चन में दे रखी हैं, तो आपको करना क्या है, देखिए जो आपको यहाँ पे दे रखा है उसी के अकॉर्डिंग आपको लिख देना है। जैसे कि यहाँ पे ऐड क्लाइंट के नाम से फंक्शन दे रखा है तो यहाँ पे ऐड क्लाइंट के नाम से आप फंक्शन पहले डिफाइन कर लेंगे और डेफ कीवर्ड लगा देंगे। आपको पता ही है फंक्शन को डिफाइन कैसे करते हैं। और जो यहाँ पे क्लाइंट दे रखा है देखिए अंदर, तो इसको ऐसे डाल देंगे, जो पैरामीटर यहाँ पे दे रखा है उसको ऐसे डाल देंगे। और इस पैरामीटर को देखिए जो क्लाइंट के नाम से पैरामीटर दे रखा है या किसी भी नाम से जो पैरामीटर यहाँ पे दे रखा होगा, मतलब कि जो आर्ग्यूमेंट यहाँ पे किसी भी नाम से दे रखा होगा उसको आपको कंसिडर कर लेना है एज अ लिस्ट, की एक लिस्ट यहाँ पे पास की हुई है। हालांकि लिस्ट को यहाँ पे डिफाइन नहीं कर रखा है कि कहाँ पे है, लेकिन आपको इसको लिस्ट मान लेना है कि जो क्लाइंट है वो एक लिस्ट है यहाँ पे। तो इसी तरीके से जब आपको क्वेश्चन मिले तो वहाँ पे आपको उसको लिस्ट कंसिडर करना है। अब यहाँ पे देखिए बोला है डेटा को ऐड करने के लिए, तो डेटा को ऐड करने के लिए हम क्या करेंगे भाई, यूजर से इनपुट ले लेंगे एक वेरिएबल में, कोई भी वेरिएबल ले लेंगे उसमें इनपुट ले लेंगे। क्या बोला है इन्होंने, क्लाइंट को ऐड करने के लिए बोला है, तो यहाँ पे हमने इनपुट ले लिया है। क्लाइंट ऐड करने के लिए क्या होगा भाई, नेम एंटर करवाएगा क्लाइंट का, तो यहाँ पे जो हमने स्ट्रिंग टाइप का क्या करा है, वेरिएबल ले लिया है। अब इसमें जो है यूजर एंटर करेगा, मतलब कोई भी नाम जो है यहाँ पे एंटर करेगा और एंटर करने के बाद में क्या होगा, वो इस वेरिएबल में चला जाएगा। और हमने क्या करा है, इसके बाद में इस वेरिएबल को क्या कर दिया, अपेंड। अपेंड मेथड की हेल्प से हमने क्या करा है, जो क्लाइंट वाली लिस्ट है, ये देखिए लिस्ट, हमने इसको लिस्ट कंसीडर कर रहे हैं, तो इसमें अपेंड कर दिया। बस इतना काम आपको करना है। तो इतना काम करने से क्या होगा, जो आपका पुश ऑपरेशन है वो परफॉर्म हो जाएगा। इसके बाद में बात करते हैं भाई डिलीट करने की। भाई आपने एलिमेंट को ऐड कर दिया, अब आपको डिलीट करने के लिए फंक्शन लिखना है, तो भाई जो फंक्शन दे रखा है उसका नाम ऐसे ही लिख देंगे, डेफ कीवर्ड लगा देंगे और जो यहाँ पर आर्ग्यूमेंट है उसको ऐसे ही पास कर देंगे।
अब यहाँ पर डिलीट करने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, पहले हम उसे चेक कर लेंगे भी जो लिस्ट है वो कहीं एम्प्टी तो नहीं है। अगर एम्प्टी होगी तो उसके अंदर से क्या डिलीट करोगे आप, क्योंकि यहाँ पे लिखा हुआ है client equal equal empty list. तो एम्प्टी लिस्ट के इक्वल अगर ये क्लाइंट है तो इसका मतलब आप उसमें से कुछ डिलीट नहीं कर पाएंगे। तो सिंपली आप क्या कर देंगे, प्रिंट मैसेज दे देंगे कि स्टैक जो है एम्प्टी है। तो ये कंडीशन चेक कर ली, अगर ये ट्रू होती है तो भैया आपका क्या हो जाए एम्प्टी, और अगर ये ट्रू नहीं होती है, मान लो कि इस लिस्ट के अंदर डेटा है, तो उस केस में क्या होगा, सिंपली हम जो है एल्स पार्ट में यहाँ पे उस लिस्ट पे क्या कर देंगे, पॉप मेथड को अप्लाई कर देंगे। उससे पहले आप चाहते हैं कोई मैसेज डिस्प्ले कराना तो वो करा सकते हैं। और सिंपली आप क्या करेंगे, क्लाइंट डॉट पॉप, मतलब जो भी यहाँ पे लिस्ट दे रखी है उस पर पॉप मेथड लगा देंगे, तो क्या होगा, जो लास्ट एलिमेंट होगा वो डिलीट हो जाएगा। तो सिंपल सा प्रोग्राम है। यहाँ पे देखिए पुश और पॉप ऑपरेशन ही आपको परफॉर्म करना था, इसमें कोई बहुत बड़ी रॉकेट साइंस नहीं है, बहुत ईजी क्वेश्चन है, बहुत आराम से आप इसको कर सकते हो। अब देखिए इसको मैं आपको चला के भी दिखा देता हूँ जिससे कि आपको ज़्यादा क्लैरिटी मिल पाए। तो देखिए यहाँ पे जो है मैंने उसको पेस्ट कर दिया है। अब देखिए इस प्रोग्राम को अगर मैं रन कराता हूँ, देखिए मैं रन करता हूँ तो रन करने पर कोई भी यहाँ पे आउटपुट आपको देखने को नहीं मिल रहा है। अब ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे जो है लिस्ट को हमने डिफाइन नहीं करा है। तो यहाँ पे इस चीज़ का ध्यान रखना है, आपको exam में जो है इतना ही आंसर लिखना है, एक्स्ट्रा आंसर लिखने की ज़रूरत नहीं है। अब इसको चलाएंगे कैसे, देखिए यहाँ पे जो क्लाइंट वाली लिस्ट दे रखी है, तो इसको हमें ये मानना है exam में कि जो लिस्ट है वो ऑलरेडी बनी हुई है, मतलब कि जो क्वेश्चन दिया जा रहा है वो ये मान के दिया जा रहा है कि जो लिस्ट है वो बनी हुई है। तो इस लिस्ट को जो मैं यहाँ पे देखिए डिफाइन कर देता हूँ, मैं लिख देता हूँ क्लाइंट और इक्वल मैं यहाँ पे कर देता हूँ लिस्ट डेटा टाइप। मान लीजिए यहाँ पे जो क्लाइंट के नेम डाल देता हूँ, सपोज मैं डाल देता हूँ रोहन और एक और डाल देता हूँ मान लीजिए मोहन, डबल कोट में रखेंगे इसको। तो यहाँ पे ये लिस्ट मैंने डिफाइन कर दी है, ठीक है। अब हमारे पास में लिस्ट बनी हुई है। अब मैं क्या करूँगा, देखिए यहाँ पे इन दोनों फंक्शन को कॉल कर दूंगा। Exam में जो है आपको कॉल करने की भी रिक्वायरमेंट नहीं है, बस आपको फंक्शन को डिफाइन करने के लिए बोला गया है तो डिफाइन ही आपको करना है। तो अभी फिलहाल मुझे जो है इन फंक्शन को रन कराने की रिक्वायरमेंट होगी। मैं किस तरीके से रन करूँगा, देखिए यहाँ पे लिख देता हूँ मैं ऐड क्लाइंट और यहाँ पे लिख देता हूँ मैं डिलीट क्लाइंट। अब इन दोनों मेथड को यहाँ पे लिख दिया है। अब हम क्या करेंगे, ये जो क्लाइंट वाली हमने लिस्ट ऊपर डिफाइन करी है इसको एज एन आर्ग्यूमेंट यहाँ पे पास कर देंगे। तो मैं पास कर देता हूँ, यहाँ पे यहाँ लिखता हूँ क्लाइंट और नीचे वाले में भी लिख देता हूँ क्लाइंट। ये देखिए हमने कर दिया है। अब देखिए इस प्रोग्राम को मैं रन कराता हूँ। तो यहाँ पे देखिए जैसे रन कराया है हमसे बोल रहा है कि क्लाइंट का नेम टाइप करो कि आपको क्या चाहिए। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ रोहित, एंटर करते हैं। ओके, यहाँ पे जो है एक एरर मिल रहा है, फंक्शन का नेम शायद गलत हो गया है, स्पेलिंग चेक कर लेते हैं। यहाँ पे क्लाइंट की स्पेलिंग ये है और यहाँ पे देखिए क्लाइंट की स्पेलिंग गलत हो गई है, इसको मैं सही कर देता हूँ, फिर मैं आपको चला के दिखाता हूँ। अब रन करते हैं, तो मैं यहाँ कर देता हूँ रोहित। अब देखिए रोहित ऐड हो गया है और यहाँ पे देखिए ऐड होने के बाद में डिलीट वाला भी हमने फंक्शन कॉल कर दिया था, तो ये बता रहा है कि डिलीट जो है वो क्या हुआ है, रोहित हुआ है। क्यों हुआ है, देखिए पहले से ऑलरेडी क्या है, रोहन और मोहन लिस्ट में है और लास्ट में हमने कौन सा ऐड करा था, रोहित, तो रोहित ही यहाँ पे डिलीट हो गया है। यहाँ पे अगर आप चाहें तो प्रिंट स्टेटमेंट भी लगा सकते हैं। देखिए चेक करने के लिए मैं यहाँ पे कर देता हूँ प्रिंट और यहाँ पे कर देता हूँ मैं क्लाइंट, जो लिस्ट है उसको मैं प्रिंट यहाँ पे करा देता हूँ।
और इसके बाद में देखिए यहाँ पे भी जो है मैं लिस्ट को प्रिंट करा देता हूँ, मैं करता हूँ प्रिंट क्लाइंट। अब देखिए मैं रन कराता हूँ तो यहाँ पे देखिए मैं लिखता हूँ रोहित। अब देखिए क्या हो रहा है यहाँ पे, जब मैंने रोहित को ऐड करा तो यहाँ पे इस लिस्ट में यहाँ पे ऐड हो गया, मतलब कि एक क्लाइंट हमारे यहाँ पे ऐड हो गया। और उसके बाद में जब ये फंक्शन कॉल हुआ डिलीट वाला तो क्या हुआ, डिलीट हो गया हमारा रोहित, मतलब कि जो सबसे लास्ट में आया था वो सबसे पहले डिलीट हुआ। उसके बाद में जो लिस्ट बची हमारी वो ये बची। तो इस तरीके से जो हमारा पुश और पॉप ऑपरेशन परफॉर्म हो रहा है। तो एग्जाम में जो है आपको ये सब चीज़ें लिखने की जरूरत नहीं होती है, मतलब कि इस लिस्ट को जो है आपको मानना पड़ता है कि ये लिस्ट ऑलरेडी क्रिएट की हुई है, मतलब जो यहाँ पर आर्गूमेंट पास किया हुआ है ये लिस्ट ऑलरेडी क्रिएट की हुई है। और यहाँ पर साथ ही आपको फंक्शन कॉलिंग करने की भी रिक्वायरमेंट नहीं होती है, बस आपको जो है फंक्शन के अंदर का कोड लिखना होता है, मतलब कि इतना कोड जो है वो आपको लिखना होता है। तो I hope आप लोगों को क्लैरिटी मिल चुकी होगी कि इस टाइप का अगर क्वेश्चन आता है तो उसको आप किस तरीके से सॉल्व करेंगे। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए पूछा गया है व्हाट इज कंप्यूटर नेटवर्क, कि कंप्यूटर नेटवर्क क्या होता है। तो कंप्यूटर नेटवर्क की अगर हम बात करें तो सिंपल सी बात है, एक इंटरकनेक्टेड जो कंप्यूटर्स का ग्रुप होता है उसी को कंप्यूटर नेटवर्क बोलते हैं, जहां पे कि जो है कंप्यूटर कनेक्ट किया जाता है डेटा को शेयर करने के लिए, या फिर आप कह सकते हैं इन्फॉर्मेशन को एक्सचेंज करने के लिए। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका mention the advantage of networking. भाई नेटवर्किंग के एडवांटेज की अगर हम बात करें तो क्या एडवांटेज होते हैं? भाई हम क्या कर सकते हैं, रिसोर्स शेयरिंग कर सकते हैं। यहाँ पे जो है रिसोर्स की स्पेलिंग गलत हो गई है। देखिए बच्चे जो है स्पेलिंग के लिए भी कमेंट करते हैं कि सर आपने जो है स्पेलिंग मिस्टेक कर दी है। तो स्पेलिंग पे भाई इतना ध्यान क्यों देते हो, स्पेलिंग मिस्टेक हो जाती है टाइपिंग में। आप जो है कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश किया करो। बार बार जो है छोटे बच्चे की तरह जो है आप वहाँ पे कमेंट करते रहते हो कि इसकी स्पेलिंग गलत है, उसकी स्पेलिंग गलत है। भाई इतना टाइप करना होता है आप लोगों के लिए, मैं इतनी मेहनत करता हूँ तो उस चीज़ को अप्रिशिएट नहीं करते हैं आप लोग। स्पेलिंग मिस्टेक के लिए जो है लेके बैठ जाते हैं कि सर ये मिस्टेक हो गई है। तो इतना खुद समझा करो भी टाइपिंग में एरर हो जाते हैं। बात करें दूसरे एडवांटेज की तो रिलायबिलिटी। भाई क्या है, हमारा नेटवर्क रिलायबल होता है और साथ ही साथ यहाँ पे क्या हो जाती है, कॉस्ट रिड्यूस हो जाती है। भाई देखिए क्या होगा, अलग अलग कंप्यूटर्स में जो है आप अलग अलग डिवाइसेस को लगाएंगे तो कॉस्ट ज़्यादा होगी, इसीलिए डिवाइस को अगर आप नेटवर्क में शेयर कर देंगे तो कॉस्ट वहाँ पे कम हो जाएगी और कम्युनिकेशन जो है वो आपका क्या हो जाता है, फास्ट हो जाता है। तो I hope आप लोगों को ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। इसमें पूछा गया है व्हाट इज ट्रांसमिशन मीडिया, या फिर जो है आपको लिखा हुआ मिल सकता है कम्युनिकेशन चैनल। कम्युनिकेशन चैनल बोलिए या ट्रांसमिशन मीडिया बोलिए, बात एक ही है। तो कम्युनिकेशन चैनल या फिर ट्रांसमिशन मीडिया की अगर हम बात करें तो ये एक पाथ है जिसके थ्रू क्या होता है, जो इन्फॉर्मेशन होती है वो आपकी सेंड होती है। ये पाथ आपका फिजिकल भी हो सकता है, मतलब कि वायर भी हो सकता है और वायरलेस भी हो सकता है। तो जो पाथ होता है जिसके थ्रू आपका डेटा ट्रांसमिट होता है एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर तक, उसी को हम जो है ट्रांसमिशन मीडिया बोलते हैं या फिर कम्युनिकेशन चैनल बोलते हैं। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, जो कि है क्वेश्चन नंबर 9। तो इसमें पूछा गया है what are the types of transmission media. भाई ट्रांसमिशन मीडिया के कौन कौन से टाइप होते हैं, तो दो टाइप होते हैं, मैंने आपको बताए थे, एक गाइडेड होता है और दूसरा अनगाइडेड होता है। तो गाइडेड को बोलते हैं वायर्ड ट्रांसमिशन मीडिया और अनगाइडेड को बोलते हैं वायरलेस ट्रांसमिशन मीडिया। मतलब कि जो वायर्ड वाला होता है वो गाइडेड होता है और जो वायरलेस वाला होता है वो अनगाइडेड होता है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका व्हाट इज़ बैंडविड्थ, कि बैंडविड्थ क्या होती है। तो देखिए मैंने आपको बताया था कि बैंडविड्थ जो है वो क्या है, मैक्सिमम कैपेसिटी होती है किसी भी वायर की या फिर वायरलेस मीडियम की। मतलब कि किसी वायरलेस मीडियम या फिर किसी वायर मीडियम की जो मैक्सिमम कैपेसिटी है जिस पे कि वो डेटा ट्रांसमिट कर सकता है, उसी को बोला जाता है बैंडविड्थ। मतलब कि जो मैक्सिमम लिमिट होती है डेटा को सेंड करने की किसी भी कम्युनिकेशन चैनल की, उसी को बोला जाता है बैंडविड्थ। आई होप आप लोग को समझ में आ गया होगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो इसमें पूछा गया व्हाट इज़ हब. भाई हब क्या होता है? तो हब क्या है भाई, एक नेटवर्किंग डिवाइस है जिसकी हेल्प हम क्या करते हैं, कंप्यूटर्स को आपस में कनेक्ट करते हैं। और मैंने आपको बताया था कि हब में क्या होता है, जो आपका मैसेज होता है, जो डेटा होता है, वो सारे कंप्यूटर्स के लिए ट्रांसमिट हो जाता है। मतलब कि अगर आपने दस कंप्यूटर हब से कनेक्ट कर दिए हैं तो कोई भी मैसेज आप ट्रांसमिट करेंगे वो सभी कंप्यूटर पर जाएगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में जो है आपसे फुल फॉर्म पूछी गई है इन सारे टर्म की। मतलब कि सिंपली आपको यहाँ पे फुल फॉर्म लिखनी है। तो मॉडम की फुल फॉर्म की अगर हम बात करें तो इसकी होती है मॉड्यूलेटर डीमॉड्यूलेटर। टीसीपी आईपी की अगर हम बात करें तो इसकी फुल फॉर्म होती है ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल। और यहाँ पे देखिए आईपी की लिखनी रह गई है, आईपी की होती है इंटरनेट प्रोटोकॉल। इसी के आगे आप लिख लेना इंटरनेट प्रोटोकॉल। और साथ ही साथ अगर हम बात करें एफटीपी की, तो एफटीपी की होती है फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। और फोर्थ वाले की अगर हम बात करें जो कि है वीओआईपी, इसकी फुल फॉर्म होती है वॉइस ओवर इंटरनेट प्रोटोकॉल। तो ये सारी जो है इनकी फुल फॉर्म हो जाएंगी। मैंने आप लोगों को बोला था जितनी फुल फॉर्म में याद कर लेना, क्योंकि ये जो है आपको एक आध नंबर में देखने को मिल सकती हैं। तो अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है which protocol is use to transfer email over the internet. भाई सिंपल सी बात है, ईमेल को ट्रांसफर करने के लिए इंटरनेट पर कौन सा प्रोटोकॉल यूज होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा S M T P. Simple mail transfer protocol जो हमारा होता है वो ईमेल को ट्रांसफर करने के लिए यूज होता है, या फिर आप कह सकते हैं सेंड करने के लिए यूज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, which protocol is use to retrieve email. भाई ईमेल को रिट्राइव करने के लिए कौन सा प्रोटोकॉल यूज होता है, तो मैंने आपको बताया था कि दो प्रोटोकॉल यूज होते हैं ईमेल में। एक होता है आपका एसएमटीपी जो कि ईमेल को सेंड करता है, और दूसरा होता है पॉप, या फिर आप लिख सकते हैं आईएमएपी। मतलब कि पॉप का भी वही काम होता है और आईएमएपी का भी वही काम होता है। ये दोनों प्रोटोकॉल हैं जो कि क्या करते हैं, ईमेल को रिट्राइव करने के लिए यूज होते हैं। तो पॉप की फुल फॉर्म होती है पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल और आईएमएपी की फुल फॉर्म होती है इंटरनेट मैसेज एक्सेस प्रोटोकॉल। तो आई होप आप लोगों को ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में पूछा गया है which protocol is used to download and upload file on internet. भाई इंटरनेट में फाइल को अपलोड और डाउनलोड करने के लिए कौन सा प्रोटोकॉल यूज होता है, तो इसका सिंपल सा आंसर हो जाएगा एफटीपी। फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल जो होता है हमारा वो इस काम के लिए यूज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, which protocol is use to transmit voice over the internet. भाई कौन सा प्रोटोकॉल ऐसा है जो कि हमारी वॉइस को इंटरनेट पर ट्रांसमिट करने के लिए यूज होता है, खासतौर पर जब हम ऑडियो कॉल करते हैं इंटरनेट की हेल्प से, तो कौन सा प्रोटोकॉल वहां पे यूज होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा वीओआईपी, मतलब कि वॉइस ओवर इंटरनेट प्रोटोकॉल जो है वो इस काम के लिए यूज होता है। नेक्स्ट बात करते हैं which protocol is use to transfer web document over the internet. भाई कौन सा प्रोटोकॉल ऐसा है जो कि वेब डॉक्यूमेंट को इंटरनेट पर ट्रांसफर करने के लिए यूज होता है। वेब डॉक्यूमेंट का मतलब है वेब पेजेस से, जो वेब पेज होते हैं उनको ट्रांसफर करने के लिए कौन सा प्रोटोकॉल यूज होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा एच टी टी पी, या फिर आप लिख सकते हैं एच टी टी पी एस। और दोनों में मैंने आपको डिफरेंस भी बताया था कि दोनों में डिफरेंस क्या होता है। देखिए एच टी टी पी एस जो होता है वो ज़्यादा सिक्योर होता है एज कंपेयर टू एच टी टी मतलब जो एच टी टी पी होता है वो आपका सिक्योर नहीं होता है, लेकिन काम दोनों का एक ही होता है। जो वेब पेज होते हैं उनको जो है इंटरनेट पर ट्रांसमिट करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो इसमें पूछा गया है what is web browser, name any two web browser. मतलब कि वेब ब्राउजर क्या होता है और कोई भी दो वेब ब्राउजर के नेम आपको यहाँ पे लिखने हैं। तो वेब ब्राउजर की अगर हम बात करें तो वेब ब्राउजर क्या है कि ये जो है आपका एप्लीकेशन प्रोग्राम है जिसकी हेल्प से हम क्या करते हैं, इंटरनेट को एक्सेस करते हैं। सिंपल वे में आप लिख सकते हैं web browser is an application program which is use to access internet. और इसके एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो मोजिला फायरफॉक्स हो गया, गूगल क्रोम हो गया, इंटरनेट एक्सप्लोरर हो गया, एप्पल सफारी हो गया, जितने भी जो वेब ब्राउजर आजकल आप यूज़ करते हैं कोई भी दो एग्जाम्पल में आप लिख सकते हैं। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो इसमें पूछा गया है what is the work of repeater. भाई जो रिपीटर होता है उसका काम क्या होता है। तो रिपीटर का काम मैंने आपको बताया था कि रिपीटर क्या है, एक नेटवर्किंग डिवाइस है जो क्या करती है, सिग्नल को रीजनरेट करती है। मतलब कि जो सिग्नल्स होते हैं उनको एम्पलीफाई करने का काम करती है। जब आपके किसी नेटवर्क में लॉन्ग डिस्टेंस के लिए डेटा ट्रांसमिट हो रहा होता है तो वहाँ पर सिग्नल की स्ट्रेंथ वीक हो जाती है। तो उस केस में हम क्या करते हैं, सिग्नल को दोबारा से रीजनरेट करने के लिए, मतलब कि उनकी स्ट्रेंथ को बढ़ाने के लिए क्या करते हैं, हम वहाँ पे रिपीटर का यूज़ कर लेते हैं। तो यही काम होता है रिपीटर का। I hope आप लोगों को ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, जो कि है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, और ये आपका थोड़ा सा केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन है। इसको ध्यान से समझ लेना क्योंकि इस टाइप का क्वेश्चन भी आपको एक जरूर देखने को मिलेगा। तो देखिए इस टाइप के क्वेश्चन में आपको करना क्या होता है, देखिए आपको एक सिचुएशन दी जाएगी, मतलब कुछ ना कुछ आपको यहाँ पे केस स्टडी दी जाएगी जिसको कि आपको स्टडी करना होगा और उसके बाद में जो है आपको उससे रिलेटेड जो क्वेश्चन होंगे उनको सॉल्व करना होगा। तो यहाँ पे देखिए क्या बोला गया है, यहाँ पे बोला गया है एक क्या है एजुकेशनल एनजीओ है, और ये एनजीओ क्या कर रहा है, सेटअप कर रहा है एक नेटवर्क कहाँ पे, जयपुर में। मतलब कि वेब बेस्ड एक्टिविटी के लिए वो जो है अपना एक कैंपस सेटअप कर रहा है कहाँ पे, जयपुर में। अब यहाँ पे इन्होंने बोला है कि जयपुर का जो कैंपस है वहाँ पे फोर बिल्डिंग्स हैं, मतलब कि इस तरीके से चार बिल्डिंग है और चारों बिल्डिंग के नाम ये हैं। पहला है मेन बिल्डिंग, सेकंड है रिसोर्स बिल्डिंग, थर्ड है ट्रेनिंग बिल्डिंग और फोर्थ है अकाउंट बिल्डिंग। इस तरीके से चार बिल्डिंग है और यहाँ पे देखिए चारों बिल्डिंग का बीच का जो डिस्टेंस है वो भी यहाँ पे मेंशन किया हुआ है कि भाई मेन वाली बिल्डिंग से रिसोर्स बिल्डिंग का कितना है या फिर मेन बिल्डिंग से ट्रेनिंग बिल्डिंग का कितना है। इस तरीके से यहाँ पे डिस्टेंस दे रखा है। किसी बच्चे ने कमेंट करा था और वो पूछ रहा था कि सर यहाँ पे जो क्वेश्चन में डिस्टेंस दे रखा होता है इसका काम क्या होता है। तो देखिए यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा काम क्या होता है। हालांकि इससे पहले जो sample paper मैंने आपको कराए हैं उनमें भी मैंने आपको बताया था, बट अगर किसी को क्लियर नहीं है तो यहाँ पे क्लियर कर लेना। इसके अलावा देखिए यहाँ पे हर बिल्डिंग में कितने कंप्यूटर लगे हुए हैं वो भी यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। इस तरीके से टेबल आपको दे रखी है। तो ये सारी चीजें आपको क्वेश्चन में ऑलरेडी मिलेंगी। अब देखिए यहाँ पे इस पे बेस्ड क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। तो पहले क्वेश्चन में पूछा गया है suggest cable layout to connect between the buildings, मतलब कि यहाँ पे केबल का जो लेआउट होगा वो क्या रहेगा जिससे कि जो बिल्डिंग्स हैं वो आपस में कनेक्ट की जा सके। तो देखिए यहाँ पे मैं बात कर लेता हूँ कि किस तरीके से कनेक्ट होंगे। देखिए सबसे पहले अगर हम बात करें तो जो मेन बिल्डिंग है वो आपकी ट्रेनिंग वाले से कनेक्ट हो जाएगी। अब देखिए माइंड में आप लोगों को क्वेश्चन आ रहा होगा कि भाई मेन वाली बिल्डिंग को ट्रेनिंग वाली बिल्डिंग से हम क्यों कनेक्ट करेंगे। तो इसका जो आंसर आपको इसलिए मिलेगा क्योंकि यहाँ पे जो नंबर ऑफ कंप्यूटर उनको देख लीजिए, सबसे ज़्यादा जो कंप्यूटर है वो कहाँ पे है, ट्रेनिंग वाली बिल्डिंग में है, मतलब कि ये जो आपकी बिल्डिंग है इसमें नंबर ऑफ कंप्यूटर सबसे ज़्यादा है। तो सर्वर आप कहाँ पे लगाओगे? भाई सर्वर मैंने आपको बताया था वहीं तो लगाते हैं जहाँ पे सबसे ज़्यादा कंप्यूटर होते हैं। तो सिंपल सी बात है, ट्रेनिंग वाली जो बिल्डिंग होगी वहाँ पे सर्वर रहेगा। तो इसीलिए आपको जो है मेन बिल्डिंग को ट्रेनिंग बिल्डिंग से कनेक्ट करना पड़ेगा। इसके अलावा यहाँ पे आपको जो है डिस्टेंस को भी ध्यान में रखना है कि यहाँ पे मेन बिल्डिंग और ट्रेनिंग बिल्डिंग के बीच में डिस्टेंस कितना है। तो फोर्टी मीटर का है, तो सिंपल सी बात है ज़्यादा डिस्टेंस नहीं है, तो डायरेक्टली हम जो है मेन बिल्डिंग को ट्रेनिंग बिल्डिंग से कनेक्ट कर देंगे। इसके बाद में बात करते हैं हम कि नेक्स्ट बिल्डिंग किस तरीके से कनेक्ट होगी। तो नेक्स्ट जो है हम कनेक्ट करेंगे ट्रेनिंग वाली को अकाउंट से। अब अकाउंट वाली को जो है देखिए आपके जो सर्वर वाली बिल्डिंग है उससे कनेक्ट होना कंपलसरी है, क्योंकि ये भी जो है आपके सर्वर वाले से कनेक्ट होनी चाहिए। क्योंकि अगर आप मेन बिल्डिंग से लेके आएंगे, इधर से लाएंगे तो डिस्टेंस कितना पड़ेगा। देखिए मेन बिल्डिंग से रिसोर्स बिल्डिंग तक का डिस्टेंस की अगर हम बात करें तो कितना है। देखिए मेन बिल्डिंग से रिसोर्स वाले की बात करते हैं तो आपका वन ट्वेंटी मीटर्स है। और इसके बाद में रिसोर्स वाले से अकाउंट वाले तक की अगर हम बात करें तो कितना है, देखिए रिसोर्स से अकाउंट की अगर हम बात करें तो 40 मीटर, तो ये आपका हो जाएगा 165 मीटर, मतलब कि 165 मीटर हो रहा है। जबकि अगर ट्रेनिंग वाले से मैं कनेक्ट करता हूँ इसको तो कितना रहेगा डिस्टेंस, देखिए यहाँ पे देख लेते हैं ट्रेनिंग से अकाउंट का। ट्रेनिंग से अकाउंट की अगर हम बात करें तो आपका है 110, मतलब जो कि कम डिस्टेंस है। तो इसीलिए हम क्या करेंगे, पहले इसको इससे कनेक्ट कर दिया, फिर इसको इससे कनेक्ट कर देंगे। मतलब कि हम डिस्टेंस को भी देखते हैं कि कहाँ पे कम डिस्टेंस आपका बन रहा है, किस तरीके से कनेक्ट करना चाहिए जिससे कि जो सर्वर वाला रूम है वहाँ से आपको कनेक्टिविटी बेस्ट मिल पाए। अब इसके अलावा अगर हम बात करें रिसोर्स वाली बिल्डिंग की, तो इसको किस तरीके से कनेक्ट करें जिससे कि ये सर्वर से भी कनेक्ट हो जाए और आपको जो है कनेक्टिविटी अच्छे से मिल पाए। तो देखिए अगर हम बात करें मेन बिल्डिंग और रिसोर्स बिल्डिंग का डिस्टेंस कितना है, आपका डिस्टेंस है 120 मीटर। और रिसोर्स बिल्डिंग और अकाउंट बिल्डिंग के बीच की अगर हम बात करें तो कितना है, देखिए रिसोर्स और अकाउंट की बात कर लेते हैं, resource and account, resource and account का है 40 मीटर, मतलब कि यहाँ पर डिस्टेंस कम है, तो सिंपल सी बात है इस तरीके से कनेक्ट कर देंगे तो यही आपका लेआउट हो जाएगा। इसके बाद में आपको कनेक्ट करने की रिक्वायरमेंट नहीं है, क्योंकि जब यहाँ पे कनेक्ट हो गया तो ये ऑटोमेटिक क्या है आपका यहाँ पे सर्वर से कनेक्ट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे जो है कनेक्शन बन चुका है। फिर यहाँ पे आपको केबल लगाने की रिक्वायरमेंट नहीं है। बीच में यहाँ पे जो मेन बिल्डिंग है और रिसोर्स बिल्डिंग है इनके बीच में आपको केबल की रिक्वायरमेंट नहीं है। तो ये जो है आपका लेआउट रहेगा। इस तरीके से जो आपको कंप्यूटर को कनेक्ट करना पड़ेगा। तो जिस बच्चे ने भी क्वेश्चन पूछा था कि डिस्टेंस का काम क्या होता है, उसको I hope समझ में आ गया होगा कि इसका काम क्या होता है। बात करते हैं यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो इसमें पूछा गया है यहाँ पे suggest the most suitable place building, मतलब कि वो बिल्डिंग बतानी है जहाँ पे कि आपको सर्वर लगाना चाहिए। तो इसका आंसर मैं आपको ऑलरेडी बता ही चुका हूँ कि कहाँ पे आप लगाएंगे, जहाँ पे सबसे ज़्यादा कंप्यूटर होंगे, मतलब कि ट्रेनिंग वाली बिल्डिंग में जो आपका सर्वर रहेगा। तो इसका आंसर आप जो है बहुत ईजिली निकाल सकते हैं, जहाँ पे भी नंबर ऑफ कंप्यूटर ज़्यादा हो वहीं पे आपको सर्वर लगाना है। नेक्स्ट हम बात करते हैं थर्ड वाले क्वेश्चन की, मतलब कि जो सी वाला क्वेश्चन है उसकी बात कर लेते हैं। तो इसमें बोला गया है कि suggest the placement of the following device, मतलब कि रिपीटर कहाँ लगना चाहिए और हब स्विच को कहाँ पे लगाना चाहिए, तो ये आपको बताना है। तो देखिए रिपीटर की अगर हम बात करें तो जहाँ पे ज़्यादा डिस्टेंस होगा वहाँ पर रिपीटर लग जाएगा। तो रिपीटर कहाँ पे लगेगा, देखिए सबसे ज़्यादा डिस्टेंस कहाँ पे है, जो हमने कनेक्शन बनाया है यहाँ पे, मैंने देखिए इस तरीके से कनेक्शन बना के दिया आपको कि इस तरीके से कनेक्ट होंगे। तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा डिस्टेंस कहाँ पे था, ट्रेनिंग और अकाउंट वाली बिल्डिंग के बीच में डिस्टेंस था। मतलब कि ये दो बिल्डिंग ऐसी हैं जहाँ पे ज़्यादा डिस्टेंस रहेगा, तो ज़्यादा डिस्टेंस रहेगा तो क्या हो सकता है, सिग्नल वीक आपके हो सकते हैं। तो इसीलिए रिपीटर कहाँ लगेगा, इन दोनों के बीच में ही लगेगा। इसके अलावा अगर हम बात करें स्विच और हब की, तो स्विच और हब जो होंगे वो आपके सभी बिल्डिंग्स में लगेंगे, जिससे कि जो वहाँ के कंप्यूटर हैं उनको आपस में कनेक्ट किया जा सके। मतलब कि हर बिल्डिंग के कंप्यूटर्स को आपस में कनेक्ट करने के लिए स्विच या हब की रिक्वायरमेंट आपको पड़ेगी ही। तो I hope आप लोग को ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला गया है कि एनजीओ जो है प्लानिंग कर रहा है कनेक्ट करने की its international office in Delhi. मतलब दिल्ली में जो है इंटरनेशनल ऑफिस को कनेक्ट करने की कोशिश कर रहा है। और यहाँ पे जो है इन्होंने बोला है कि कौन सा वायर्ड मीडियम जो है वो यूज़ करना चाहिए जिससे कि हाई स्पीड कनेक्टिविटी मिल पाए, और ऑप्शन आपके सामने ये है। तो हाई स्पीड के लिए देखिए यहाँ पे टेलीफोन एनालॉग लाइन दे रखी है, फाइबर ऑप्टिक केबल दे रखी है और ईथरनेट केबल दे रखा है। तो बहुत सिंपल सी बात है, मैंने आपको बताया था सबसे हाई स्पीड किसकी होती है, फाइबर ऑप्टिक केबल की होती है। मतलब कि ऑप्टिकल फाइबर जो है इसका आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं आंसर पहले वाले का इस तरीके से कनेक्शन बनेगा। सेकंड वाले की अगर हम बात करें तो ट्रेनिंग वाले बिल्डिंग में जो है वो आपका सर्वर लगेगा। और क्यों लगेगा, इसका रीजन जो है वहाँ पर पूछा गया था। तो रीजन ये रहेगा क्योंकि वहाँ पर क्या है, मैक्सिमम नंबर ऑफ कंप्यूटर हैं। रीजन अगर आपसे पूछा जाए तो आपको रीजन भी लिखना है। और रिपीटर की अगर हम बात करें तो रिपीटर मैंने आपको बताया था कि कहाँ पे लगेगा, 110 मीटर का डिस्टेंस है। किसके बीच में डिस्टेंस है, ट्रेनिंग और अकाउंट वाली बिल्डिंग के बीच में डिस्टेंस है। तो इसीलिए आपको यहाँ पे इस तरीके से लिख देना है कि यहाँ पे लगेगा। और हब और स्विच की अगर हम बात करें तो हर एक बिल्डिंग के कंप्यूटर को कनेक्ट करने के लिए ये लगेंगे। तो I hope आप लोग को पूरी तरीके से क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है what do you understand by data transfer rate. भाई डेटा ट्रांसफर रेट का मतलब क्या होता है? तो देखिए डेटा ट्रांसफर रेट की अगर हम बात करें तो ये रिप्रेजेंट करती है अमाउंट ऑफ डेटा को कि कितना डेटा जो है एक सेकंड में आपका ट्रांसमिट हो रहा है। मतलब कोई भी कम्युनिकेशन चैनल है जिसके थ्रू एक सेकंड में कितना डेटा ट्रांसमिट हो रहा है तो उसी को बोला जाता है डेटा ट्रांसफर रेट। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 22 की। तो इसमें पूछा गया है what is the function of database management system. भाई जो डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम होता है उसका काम क्या होता है? तो देखिए इसका काम क्या होता है, इसका काम होता है डेटा को ऑर्गेनाइज करने का, मतलब कि जो इन्फॉर्मेशन होती है उसको ऑर्गेनाइज करने का होता है, डेटा को स्टोर करने का होता है और डेटा को रिट्राइव करने का होता है, जिससे कि जो ऑपरेशन है वो इफेक्टिवली जो है उन पर परफॉर्म किए जा सकें। तो ये हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, what do you mean by relational database. भाई रिलेशनल डेटाबेस क्या होता है तो बात कर लेते हैं। रिलेशनल डेटाबेस की अगर हम बात करें तो ये क्या होता है, कलेक्शन ऑफ डेटा आइटम्स होता है, जहाँ पे जो टेबल्स होती है उनके बीच में क्या होती है, रिलेशनशिप होती है, जिससे कि आप डेटा को जो है ईजिली वे में एक्सेस कर पाएँ और एक टेबल का डेटा दूसरे टेबल में भी एक्सेस कर सकते हैं। तो इस तरीके से जो आपका डेटाबेस होता है तो उसको बोला जाता है रिलेशनल डेटाबेस। I hope आप लोगों को ये भी क्लियर हो गया होगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो इसमें बोला गया है डिफाइन द फॉलोइंग, मतलब कि इन सबको आपको डिफाइन करना है कि प्राइमरी की क्या होती है, कैंडिडेट की क्या होती है, अल्टरनेट की क्या होती है और फॉरेन की क्या होती है। तो ये सब चीज़ें मैं पढ़ा चुका हूँ, लेकिन यहाँ पर मैं आपको बता दे रहा हूँ। प्राइमरी की अगर हम बात करें तो ये कॉलम होता है टेबल का, जो क्या करता है, यूनिकली आइडेंटिफाई करता है आपके रिकॉर्ड्स को। मतलब कि किसी भी टेबल के रिकॉर्ड को जो कॉलम यूनिकली आइडेंटिफाई कर रहा होता है उसी को प्राइमरी की बोलते हैं। और प्राइमरी की वाले कॉलम में सारी वैल्यू क्या होंगी, यूनिक होंगी, और इसको आप ब्लैंक भी नहीं छोड़ सकते, मतलब कि नल वैल्यू यहाँ पे आप टाइप नहीं कर सकते। और एक टेबल में आपकी एक ही प्राइमरी की होती है। इसके अलावा अगर हम बात करें कैंडिडेट की की, तो कैंडिडेट की जो है वो उन सब कॉलम को बोला जाएगा जो कि आपके रिकॉर्ड को यूनिकली आइडेंटिफाई कर रहे हों। मतलब कि एक टेबल में एक से ज़्यादा कॉलम ऐसे हैं जिनमें कि यूनिक वैल्यू है जो कि प्राइमरी की बन सकते हैं, तो उन सबको बोलेंगे हम कैंडिडेट की। इसके अलावा अगर हम बात करें अल्टरनेट की की, तो अल्टरनेट की ऐसी की को बोलते हैं, मतलब कि ऐसे कॉलम को अल्टरनेट की बोलते हैं जो कि आपका प्राइमरी की बन तो सकता था लेकिन उसको बनाया नहीं गया है। मतलब कि एक टेबल में अगर एक से ज़्यादा ऐसे कॉलम है जो कि प्राइमरी की बन सकते हैं लेकिन उनमें से आपने किसी एक को बनाया, बाकी जो बचे तो उनको बोलते हैं अल्टरनेट की। इसके अलावा अगर हम बात करें फॉरेन की की, तो फॉरेन की जो है एक ऐसे कॉलम को बोला जाता है जो कि एक टेबल में तो आपका प्राइमरी की होता है लेकिन दूसरे टेबल में जो है उसको यूज़ किया जाता है एज अ फॉरेन की। मतलब कि दो टेबल में अगर सेम कॉलम है तो एक टेबल में तो वो आपका प्राइमरी की रहेगा और दूसरे में क्या हो जाएगा, फॉरेन की हो जाएगा। इसका काम क्या होता है, इसका काम बेसिकली हम रिलेशनशिप क्रिएट करने के लिए करते हैं। मतलब कि एक टेबल का डेटा अगर दूसरे टेबल में यूज हो रहा है तो उस केस में जो आप फॉरेन की का कॉन्सेप्ट यूज कर सकते हैं। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है what is the importance of primary key, explain with a suitable example. देखिए यहाँ पे भी प्राइमरी की के बारे में पूछा गया है और इसको जो है एग्जाम्पल के साथ में एक्सप्लेन करने के लिए बोला गया है। तो देखिए प्राइमरी की डेफिनेशन में तो आपने जो अभी ऊपर पढ़ी थी वही लिख सकते हैं। मतलब कि प्राइमरी की सिंपली क्या है, एक ऐसा एट्रीब्यूट है, ऐसा कॉलम जो रिकॉर्ड को यूनिकली आइडेंटिफाई कर रहा हो एक टेबल में, उसको हम बोलते हैं प्राइमरी की। और एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो ऐसे आप जो है एक टेबल बना सकते हैं और यहाँ पे इस टेबल में एक ऐसा कॉलम ले सकते हैं जिसके अंदर यूनिक वैल्यू हो, फिर उसी कॉलम को आप बता सकते हैं कि ये जो है आपका क्या है, प्राइमरी की यहाँ पे है, क्योंकि यहाँ पे जो फील्ड है वो क्या कर रहा है, यूनिक वैल्यूज को होल्ड कर रहा है। तो I hope आप लोग को ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है what do you understand by the term degree and cardinality. मतलब कि किसी टेबल की या फिर रिलेशन की डिग्री या कार्डिनलिटी क्या होती है। तो देखिए डिग्री की अगर हम बात करें तो डिग्री का मतलब होता है जो नंबर ऑफ कॉलम होते हैं किसी भी टेबल की, उसी को बोला जाता है डिग्री। और कार्डिनलिटी की अगर हम बात करें तो जो नंबर ऑफ रो होते हैं किसी भी टेबल के, उसको बोला जाता है कार्डिनलिटी। जैसे कि अगर मैं बात करूँ यहाँ पे इस टेबल की, तो अगर मैं आपसे पूछूँ कि इसकी डिग्री क्या होगी और इसकी कार्डिनलिटी क्या होगी, तो इसकी डिग्री जो है वो आपके थ्री हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पर नंबर ऑफ कॉलम कितने हैं, थ्री हैं, one two three, three column हो गए, तो डिग्री यहाँ पे थ्री हो जाएगी। और इसकी अगर हम बात करें कार्डिनलिटी की, तो यहाँ पे कितने रिकॉर्ड हैं, देखिए one two three four, four record है, तो यहाँ पर कार्डिनलिटी जो है वो फोर हो जाएगी। तो यही होता है डिग्री एंड कार्डिनलिटी का कॉन्सेप्ट। I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं, यहाँ पे देखिए पूछा गया है कि आपको जो है स्टेटमेंट लिखने हैं इस टेबल स्ट्रक्चर को क्रिएट करने के लिए। तो इसको क्रिएट करने के लिए देखिए सारी चीज़ें यहाँ पे गिवन है। भाई यहाँ पे जो है फील्ड का नेम दे रखा है, उसका डेटा टाइप क्या होगा वो दे रखा है, और यहाँ पे देखिए रिमार्क में कुछ भी नहीं है। अगर रिमार्क में आपको प्राइमरी की वगैरह लिखा हुआ मिलता है तो इसका मतलब ये है कि उस फील्ड पे जो है आपको प्राइमरी की सेट करनी है, या फिर जो है आपको फॉरेन की बोला जाता है तो फॉरेन की सेट करनी है, या किसी भी टाइप का कॉन्स्टेंट लिखा हुआ है तो समझ जाओ वही चीज़ वहाँ पर अप्लाई होनी है। तो क्रिएट करने का कॉन्सेप्ट सबको पता होगा। क्या करते हैं क्रिएट करने के लिए, क्रिएट टेबल और उसके बाद में टेबल का नाम लिख देते हैं। देखिए टेबल का नाम क्या था ऊपर, एम्प्लॉय था यहाँ पे, तो देखिए यहाँ पे जो है शॉर्ट में मैंने ई एम पी लिख दिया है, लेकिन आपको ये गलती नहीं करनी है। आपको जो exam में जो नेम दे रखा है वही लिखना है। एम्प्लॉय अगर पूरा दे रखा है तो पूरा ही यहाँ पे लिखना है, वरना नंबर जो है वो आपके कर सकते हैं। और उसके बाद में जो भी फील्ड यहाँ पे दे रखी है वो सारे आपको ऐसे डिफाइन कर देने हैं, मतलब कि फील्ड का नाम लिख देना है, उसका डेटा टाइप उसके आगे डिफाइन कर देना और कॉमा आपको लगाते जाना है। जो लास्ट वाला आप डिफाइन करेंगे उसके बाद में जो है आपको सेमी कॉलन लगा देना है। तो इस तरीके से ये टेबल का जो स्ट्रक्चर है वो आपका क्रिएट हो जाएगा। I hope आप लोगों को ये भी समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है कि रिलेशन क्या होता है और साथ ही पूछा गया है कि क्या डिफरेंस होता है टपल और एट्रीब्यूट में। तो देखिए रिलेशन की अगर हम बात करें तो रिलेशन का सिंपल सा मतलब होता है टेबल से, मतलब जो टेबल होती है उसी को रिलेशन बोला जाता है। और अगर हम बात करें टपल की तो टपल का मतलब होता है रोज़ से, मतलब कि जो रोज़ होती हैं उनको ही हम टपल बोलते हैं। और रो का एक और नाम होता है रिकॉर्ड, इसको रिकॉर्ड भी बोलते हैं। और साथ ही साथ अगर हम बात करें एट्रीब्यूट की तो एट्रीब्यूट का सिंपल सा मतलब होता है कॉलम से, मतलब टेबल में जो कॉलम होते हैं उनको एट्रीब्यूट बोलते हैं, उनको हम फील्ड भी बोलते हैं। और अगर हम बात करें रोज़ की तो रोज़ को रिकॉर्ड भी बोलते हैं, टपल भी बोलते हैं और रोज़ भी बोलते हैं। तो I hope आप लोग को ये कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो गया होगा। इसके बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 29 की। तो इसमें बोला गया है give example of DDL commands and DML command. भाई डीडीएल कमांड को लिखना है आपको और डीएमएल कमांड्स को लिखना है। तो इसके आंसर की बात कर लेते हैं। देखिए डीडीएल कमांड की अगर हम बात करें तो क्रिएट है, अल्टर है, ड्रॉप है, ये क्या हमारी डीडीएल कमांड है। और इंसर्ट इनटू, डिलीट, अपडेट, ये क्या हमारी डीएमएल कमांड हो जाएंगी। तो इस तरीके से आप जो है यहाँ पे एग्जाम्पल लिख सकते हैं। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, जो कि है क्वेश्चन नंबर 30। तो देखिए इस क्वेश्चन में बोला गया है कि आपको जो है ये फेयर वाली जो टेबल है जो कि इस तरीके से दे रखी है, इसको आपको कंसिडर करना है और इस पे बेस आपको दो क्वेश्चंस के आंसर करने हैं। यहाँ पे इस पे बेस पहला क्वेश्चन ये दे रखा है कि आपको जो आइडेंटिफाई करनी है डिग्री एंड कार्डिनलिटी, मतलब कि इस टेबल की जो है आपको डिग्री और कार्डिनलिटी बतानी है। तो डिग्री की अगर हम बात करें तो क्या होते हैं, नंबर ऑफ कॉलम। तो कितने कॉलम है, 1 2 3 4, 4 कॉलम है, तो डिग्री हो जाएगी इस टेबल की 4। और कार्डिनलिटी की अगर हम बात करें तो कार्डिनलिटी का मतलब होता है नंबर ऑफ रो। तो कितने रो हैं, 1 2 3 4 5 6 7, तो यहाँ पे कार्डिनलिटी हो जाएगी 7। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन के आंसर में डिग्री जो है आप 4 लिख देंगे और कार्डिनलिटी आप लिख देंगे 7। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो इस पे बेस नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला गया है which field should be made the primary key, justify your answer. मतलब कि यहाँ पे कौन सी फील्ड को जो है आप प्राइमरी की सेट करेंगे। तो यहाँ पे अगर हम बात करें प्राइमरी की की तो जो एफ एल नंबर है, मतलब कि जो फ्लाइट नंबर है, उसी को हम क्या करेंगे, प्राइमरी की सेट कर देंगे। और क्यों करेंगे, मतलब कि रीजन भी आपसे पूछा गया है, तो आप यहाँ पे रीजन देंगे because it contains unique values, मतलब कि जो फील्ड है इसमें सारी वैल्यू यूनिक है, इसीलिए जो हम इसको प्राइमरी की सेट करेंगे। तो इस तरीके से ये जो है आपका सेकंड क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, जो कि है क्वेश्चन नंबर 31। तो 31 क्वेश्चन में देखिए यहाँ पे बोला गया है कि दो टेबल हैं आपके सामने, कौन कौन सी टेबल है, पहली है आइटम वाली टेबल और सेकंड है कस्टमर वाली टेबल। ये दो टेबल हैं जिनको कि आपको कंसिडर करना है और इन पे बेस्ड जो क्वेश्चंस हैं 1 टू 4 जो क्वेश्चन है उनमें तो आपको क्वेरी लिखनी है और 5 टू 8 जो क्वेश्चन है उसमें जो है आपको आउटपुट लिखना है। तो यहाँ पे बात कर लेते हैं क्या क्या क्वेरी है।
देखिए सबसे पहले जो है बोला गया है कि to display the detail of those customer whose city is Delhi, मतलब कि उन कस्टमर की डिटेल डिस्प्ले करो जिनकी की सिटी दिल्ली है। तो इसके लिए क्वेरी क्या रहेगी, देखिए आप लिखेंगे select star from customer where city equal Delhi, क्योंकि यहाँ पे कस्टमर वाली टेबल से बोला गया है और कस्टमर वाली टेबल ये है तो इससे बोला गया है। और यहाँ पे कंडीशन दी थी कि सिटी क्या होनी चाहिए, दिल्ली होनी चाहिए, इसीलिए यहाँ पर जो है हमने क्या कर दिया है, सिटी इक्वल दिल्ली कर दिया है। तो इस तरीके से क्वेरी आपकी इंप्लीमेंट हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए क्या बोला गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला गया है to display the detail of items whose price in the range of 3500 to 55,000, मतलब कि बोथ वैल्यू इंक्लूडेड, मतलब दोनों वैल्यू जो है आपके इंक्लूड होनी चाहिए। तो इसका मतलब क्या हुआ, यहाँ पे जो है बिटवीन क्लॉज का यूज होगा। तो सिंपल सी बात है, हम लिख देंगे सेलेक्ट स्टार फ्रॉम आइटम, क्योंकि हमसे जो है आइटम वाली टेबल से डेटा को डिस्प्ले कराने के लिए बोला गया है। और उसके बाद में कंडीशन दे देंगे वेयर प्राइस क्या होना चाहिए, बिटवीन होना चाहिए 3500 टू 55,000। इस तरीके से यहाँ पे लगा दिया और यहाँ पे देखिए एंड ऑपरेटर भी लगाया है, तभी जो है आपकी ये दो वैल्यू भी आएंगी और इसके अलावा इनके बीच की जो वैल्यू होंगी वो भी आ जाएंगी। तो इस तरीके से इस क्वेरी को आप इंप्लीमेंट करेंगे। आई होप आप लोग को समझ में आगे होगी। यहाँ पे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला गया है to display the customer name, मतलब कि कस्टमर का नेम डिस्प्ले करो, सिटी डिस्प्ले करो और कौन सी टेबल से करना है, कस्टमर वाली टेबल से करना है। एंड इसके अलावा बोला है कि आइटम नेम और जो प्राइस है वो आपको जो है आइटम वाली टेबल से डिस्प्ले कराना है। तो कस्टमर वाली टेबल की अगर हम बात करें तो ये दोनों फील्ड डिस्प्ले कराने हैं और जो आइटम वाली टेबल है उससे जो है आपको ये दोनों फील्ड डिस्प्ले कराने हैं। और यहाँ पे बोला है कि उन्हीं का कराना है जिनकी की आईडी मैच कर रही हो। तो इसके लिए क्वेरी किस तरीके से लगेगी, देखिए यहाँ पे लिखेंगे select customer name comma city comma item name comma price from customer A. और देखिए यहाँ पे जो ए लिखा गया है इसका मतलब है कि जो कस्टमर वाली टेबल है इसको रीनेम करके शॉर्ट नेम दे दिया है ए। इसके बाद में देखिए यहाँ पे लिखा है इनर ज्वाइन, मतलब कि ज्वाइन ऑपरेशन यहाँ पे परफॉर्म करा है। और उसके बाद में लिखा है आइटम बी। देखिए आइटम के बाद में यहाँ पे स्पेस है, बी लिखा हुआ अलग है और आइटम लिखा हुआ अलग है। तो यहाँ पे जो आइटम वाली टेबल है उसको रीनेम करके क्या कर दिया है, बी कर दिया है, मतलब कि जो दोनों टेबल है उनके नेम रीनेम कर दिए हैं। और उसके बाद में यहाँ पे कंडीशन लगा दी है, क्या कंडीशन हो कि जहाँ पे ए वाली टेबल की आईडी बी वाली टेबल की आईडी से मैच कर रही हो उन्हीं को जो है डिस्प्ले कराओ। तो यहाँ पे सिंपल सी बात है, जो रिकॉर्ड इस क्राइटेरिया को मैच कर रहे होंगे वो आपके डिस्प्ले हो जाएंगे। इसके बाद हम बात करते हैं फोर्थ वाले की। तो फोर्थ वाले में देखिए बोला गया है to increase the price of all item by 1000 in the table item, मतलब कि जो आइटम वाली टेबल है इसमें जो है आपको क्या करना है, प्राइस को जो है इंक्रीज करना है एक हज़ार रुपये, मतलब कि प्राइस में जो है एक हज़ार का इंक्रीमेंट करना है। तो किस तरीके से करेंगे, देखिए सिंपल सी बात है, लिखेंगे अपडेट आइटम, क्योंकि जो हमें आइटम वाली टेबल को अपडेट करना है। और यहाँ पे लिख देंगे सेट प्राइस, क्योंकि जो हम प्राइस को सेट कर रहे हैं, और यहाँ पे जो प्राइस है उसमें प्लस कर देंगे वन थाउजेंड। तो इस तरीके से जो न्यू प्राइस होगा वो आपका सेट हो जाएगा। तो ये आपकी क्वेरी हो जाएगी क्वेश्चन नंबर फोर के लिए। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, जिसमें कि आपको आउटपुट लिखना है, मतलब कि यहाँ पे क्वेरी दे रखी है, इसका आपको आउटपुट बताना है। तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है select distinct city from customer, मतलब कि जो कस्टमर वाले टेबल है उसमें से जो है डिस्टिंक्ट सिटी को आपको डिस्प्ले कराना है।
डिस्टिंक्ट सिटी की अगर हम बात करें तो यहाँ पे देखिए जो भी सिटी आपकी रिपीट हो रही होंगी वो डिस्प्ले नहीं होंगी। तो यहाँ पे आउटपुट में आप लोग देख सकते हैं दिल्ली आ रहा है, मुंबई आ रहा है, बेंगलोर आ रहा है, मतलब कि रिपीटेड वैल्यू नहीं आ रही है, मतलब कि जो रिपीटेड सिटी है वो आपकी डिस्प्ले नहीं हो रही है। तो आप लोगों को पता ही होगा डिस्टिंक्ट क्लॉज का काम क्या होता है। ये जो है सिर्फ और सिर्फ डिस्टिंक्ट वैल्यू को ही डिस्प्ले कराता है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेरी की। तो यहाँ पे देखिए इस क्वेरी में लिखा हुआ है select item name comma max price, मतलब कि आइटम नेम को सिलेक्ट करना है, मैक्सिमम प्राइस को सिलेक्ट करना है। और इसके बाद में लगा हुआ है काउंट स्टार, मतलब कि हर एक रिकॉर्ड को ये जो है काउंट करेगा कि किसकी रिपीटेशन कितनी बार है। और इसके बाद में लिखा है फ्रॉम आइटम, मतलब कि आइटम वाले टेबल की बात हो रही है, ये जो काम होगा वो आइटम वाले टेबल पर परफॉर्म होगा। फिर लिखा हुआ है ग्रुप बाय आइटम नेम, मतलब कि जो आइटम के नेम होंगे वो ग्रुप होके आ जाएंगे। तो यहाँ पे आइटम की काउंटिंग भी होगी और जो आउटपुट आएगा उसमें जो आइटम नेम होंगे वो आपके ग्रुप होके आएंगे। आउटपुट की अगर हम बात करें तो कुछ इस तरीके से आउटपुट देखने को मिलेगा। देखिए यहाँ पे अगर हम बात करें तो ये आपके नेम आ गए, ये इनका प्राइस आ गया। और यहाँ पे अगर हम बात करें तो दो बार काउंटिंग आ रही है। और इसके अलावा अगर हम बात करें पर्सनल कंप्यूटर तो इसका प्राइस देखिए यहाँ पे आ गया, मतलब कि जो मैक्सिमम प्राइस है वो भी डिस्प्ले कराने के लिए बोला था और इसकी काउंटिंग यहाँ पर तीन बार आ गई। आप लोग जो है यहाँ पर टेबल में भी देख सकते हैं। देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें तो पर्सनल कंप्यूटर एक बार हो गया, दो बार हो गया, तीन बार हो गया और लैपटॉप जो है एक बार हो गया, दो बार हो गया। तो इस तरीके से जो है आपको यहाँ पर काउंटिंग देखने को मिल रही है। I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेरी की बात करते हैं तो इसमें बोला गया है select customer name comma manufacturer from item, मतलब कि आपको जो है सेलेक्ट करना है कस्टमर नेम, मैन्युफैक्चरर को सिलेक्ट करना है और कौन सी टेबल से करना है, आइटम वाली टेबल से करना है। और उसके बाद में देखिए यहाँ पे लगा हुआ है कॉमा कस्टमर, मतलब कि कस्टमर वाली टेबल से भी यही काम करना है। और उसके बाद में कंडीशन लगी हुई है कि क्या कंडीशन है कि जहाँ पे जो है आइटम वाली टेबल की आईडी कस्टमर वाली टेबल की आईडी से मैच कर रही हो उन्हीं की जो है ये डिटेल डिस्प्ले करनी है। तो सिंपल सी बात है, आपको आउटपुट जो है कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा। देखिए यहाँ पे अगर हम बात करें किस किस के मैच कर रहे हैं, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। अगर मैं यहाँ पे मैच करूँ तो यहाँ पे देखिए ये आईडी मैच कर गई, इसके अलावा देखिए ये वाली आईडी भी मैच कर रही है, ये वाली आईडी भी मैच कर रही है, ये भी मैच कर रही है और ये वाली भी मैच कर रही है। मतलब कि जितनी भी आईडी हैं सभी मैच कर रही हैं, तो सभी की डिटेल जो है यहाँ पर डिस्प्ले हो जाएगी और वही जो है आपको आउटपुट देखने को मिल रहा है। क्योंकि हमने जो यहाँ पे सेलेक्ट करा था कस्टमर नेम को और मैन्युफैक्चरर को, तो दो ही फील्ड जो है वो आपको आउटपुट में देखने को मिल रहे हैं। तो I hope आप लोग को ये क्वेरी भी समझ में आ गई होगी। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो इसमें बोला गया है सेलेक्ट आइटम नेम, मतलब कि आइटम नेम को डिस्प्ले कराना है। और इसके बाद में बोला गया है कॉमा प्राइस, मतलब कि प्राइस वाले कॉलम को भी डिस्प्ले कराना है। और किस तरीके से करके डिस्प्ले कराना है, मतलब कि इंटू हंड्रेड करके जो है उसको डिस्प्ले कराना है। और कौन सी टेबल से कराना है, यहाँ पे लिखा हुआ है आइटम, मतलब कि ये जो काम होगा वो आइटम वाले टेबल से होगा। और साथ ही साथ यहाँ पे कंडीशन भी दे रखी है कि जिनके मैन्युफैक्चरर क्या हो, एबीसी हो, उन्हीं के लिए ये काम आपको करना है। तो एबीसी वालों की अगर हम बात करें तो पर्सनल कंप्यूटर की है और लैपटॉप की है, और उनके प्राइस में इंटू हंड्रेड कर देंगे तो इस तरीके से आउटपुट आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे जो हम आपको टेबल दिखा देता हूँ। देखिए अगर हम बात करें आइटम वाली टेबल की तो यहाँ पे देखिए दो आइटम की मैन्युफैक्चरर जो है एबीसी है, तो इन्हीं के प्राइस में क्या हो रहा है, इंटू हंड्रेड हो रहा है। I hope आप लोग को ये क्वेरी भी समझ में आ गई होगी।
अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन भी जो है आपका इसी टाइप का है। तो यहाँ पे पहले बोला गया है कि आपको जो है एक्सप्लेन करना है कॉन्सेप्ट ऑफ कार्टेशियन प्रोडक्ट, कि कार्टेशियन प्रोडक्ट क्या होता है। और यहाँ पे इसके अलावा देखिए बी और सी पार्ट हैं इसी क्वेश्चन के, तो उनके भी आपको आंसर करने हैं। तो सबसे पहले इसके आंसर की बात कर लेते हैं। कार्टेशियन प्रोडक्ट की अगर हम बात करें तो देखिए यहाँ पे दो टेबल दे रखी है, एक दे रखी है शॉप के नाम से और दूसरी दे रखी है एसेसरीज के नाम से। तो दोनों टेबल को हमें यहाँ पे कंसिडर करना है। तो पहले बात कर लेते हैं कार्टेशियन प्रोडक्ट की। तो कार्टेशियन प्रोडक्ट की अगर हम बात करें तो इसका आंसर देखिए आप इस तरीके से लिख सकते हैं कि when you join two or more tables without any condition, मतलब कि बिना किसी कंडीशन के जब आप टेबल को ज्वाइन करते हैं तो वो आपका कार्टेशियन प्रोडक्ट हो जाता है। और कार्टेशियन प्रोडक्ट को ही क्या बोला जाता है, क्रॉस ज्वाइन बोला जाता है। और इसके एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो कार्टेशियन प्रोडक्ट को किस तरीके से अप्लाई करते हैं, देखिए मैंने आपको बताया था कि सिंपली हम क्या करते हैं, सेलेक्ट स्टार्ट फ्रॉम पहली वाली टेबल का नाम लिख देंगे और उसके बाद में दूसरी वाली टेबल का नाम लिख देंगे। तो इस तरीके से जब आप लिखते हैं तो इसका मतलब क्या है, ये कार्टेशियन प्रोडक्ट आपका अप्लाई हो जाता है और जितने भी पॉसिबल कॉम्बिनेशन बन रहे होंगे दोनों टेबल के वो सारे के सारे डिस्प्ले हो जाएंगे। तो ये तो बात हो गई आपकी कि कार्टेशियन प्रोडक्ट क्या होता है। अब बात करते हैं इसी क्वेश्चन के बी पार्ट की। तो देखिए यहाँ पे आपसे बोला गया है क्वेरी को लिखने के लिए कि पहली क्वेरी आपको किस लिए लगानी है, पहली क्वेरी आपको लगानी है to display name and price, मतलब कि नेम को डिस्प्ले कराना है, प्राइस को डिस्प्ले कराना है, और कौन सी टेबल से कराना है ये काम, एसेसरीज वाली टेबल से कराना है, और किस ऑर्डर में कराना है, असेंडिंग ऑर्डर में कराना है, किसके अकॉर्डिंग, प्राइस के अकॉर्डिंग। तो इस काम के लिए देखिए क्वेरी किस तरीके से रहेगी। देखिए यहाँ पे बहुत ही सिंपल सा आंसर हो जाएगा। आप लिखेंगे सेलेक्ट नेम प्राइस, क्योंकि यहाँ पे दो फील्ड को सेलेक्ट करने के लिए बोला गया था, और फिर लिख देंगे फ्रॉम एसेसरीज और कर देंगे order by price. By default जो है असेंडिंग ऑर्डर में होता है, तो आपको जो है यहाँ पे कुछ भी कीवर्ड लगाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप चाहें तो ए एस सी बाद में लिख सकते हैं, लेकिन उसको लिखना कंपलसरी यहाँ पे नहीं है। इसके अलावा अगर हम बात करें क्वेश्चन नंबर टू की, तो इसमें बोला गया है कि to display ID and S name of all shops located in Nehru Place, मतलब कि आईडी को डिस्प्ले करो और एस नेम को डिस्प्ले करो। एस नेम का मतलब है शॉप के नेम को डिस्प्ले करो जो कि आपकी नेहरू प्लेस में है। तो ये क्वेरी जो अप्लाई होगी वो आपकी शॉप वाली टेबल पे होगी, मतलब कि जो शॉप वाली टेबल आपकी ये दे रखी है इस पे अप्लाई होगी। तो किस तरीके से अप्लाई करेंगे, देखिए इसका आंसर भी दिखा देता हूँ। यहाँ पे लिखेंगे सेलेक्ट आईडी एस नेम, क्योंकि दोनों ही फील्ड को सिलेक्ट करने के लिए बोला गया था। फिर लिखेंगे फ्रॉम शॉप, मतलब कि शॉप वाली टेबल की बात हो रही है। फिर यहाँ पे कंडीशन लगा देंगे where area equal Nehru Place. क्या बोला था यहाँ पे क्वेश्चन में कि लोकेशन क्या होनी चाहिए, नेहरू प्लेस होनी चाहिए। तो हमने कर दिया यहाँ पे area equal Nehru Place. Area क्यों लिखा है, क्योंकि यहाँ पे देखिए एरिया के नाम से आपका फील्ड है, मतलब कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं एरिया में आ रहा है नेहरू प्लेस। तो यहाँ पे जो आपको इस चीज़ को चेक कर लेना है कि जो फील्ड है वो किस नाम से है, उसी के अकॉर्डिंग जो है आपको क्वेरी में लिखना है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला गया है to display minimum and maximum price of all accessories, मतलब कि एसेसरीज का मिनिमम और मैक्सिमम प्राइस को डिस्प्ले कराने के लिए आपको क्वेरी लगानी है। तो किस तरीके से लगाएंगे, तो देखिए सिंपली आप लिख देंगे सेलेक्ट मैक्स प्राइस, मतलब कि मैक्स फंक्शन लगा देंगे, कॉमा करके फिर जो है मिन फंक्शन लगा देंगे और दोनों ही फंक्शन के अंदर प्राइस को डाल देंगे, क्योंकि यहाँ पे मिनिमम और मैक्सिमम प्राइस को डिस्प्ले कराने के लिए बोला है। और उसके बाद में टेबल का नाम लिख देंगे। टेबल को उन्होंने बता ही दिया था कि कौन सी टेबल है, एसेसरीज वाली टेबल है।
तो इस तरीके से जो आपके थर्ड वाले क्वेश्चन के लिए क्वेरी रहेगी। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब बात कर लेते हैं इस क्वेश्चन के सी पार्ट की। तो सी पार्ट में देखिए यहाँ पे बोला है कि यहाँ पे कुछ एसक्यूएल कमांड है, मतलब कि कुछ क्वेरीज लगी हुई हैं जिनका कि आपको आउटपुट लिखना है। तो पहली क्वेरी की अगर हम बात करें तो यहाँ पे लिखा हुआ है सेलेक्ट डिस्ट्रिक्ट नेम, मतलब कि डिस्ट्रिक्ट नेम को डिस्प्ले कराना है और कौन सी टेबल से कराना है, एसेसरीज वाली टेबल से कराना है। और कंडीशन यहाँ पे लगी हुई है, किस कंडीशन के बेस पे करना है, उन्हीं का डिस्प्ले कराना है जिनके की जो प्राइस है वो क्या हो, ग्रेटर देन हो या फिर इक्वल टू हो 5000। तो इसका आउटपुट क्या आएगा यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। इस तरीके से जो आपको आउटपुट देखने को मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे क्या बोला गया था, ओनली जो है यहाँ पे नेम को डिस्प्ले कराया गया था और नेम भी कैसे कराए गए थे, डिस्टिंक्ट वाले, और कंडीशन क्या लगाई थी कि 5000 हो या फिर 5000 से ज़्यादा हो। तो यहाँ पे देखिए अगर हम टेबल में बात करें कि 5000 या 5000 से ज़्यादा वाले की अगर हम बात करें तो एक तो ये है, एक आपका ये है और एक ये है। इसके अलावा देखिए एलसीडी का भी है 5000 से ज़्यादा और फिर जो है यहाँ पे एलसीडी का है 5000 से ज़्यादा। लेकिन ये जो है आपको देखिए एक ही बार डिस्प्ले होंगे, एक बार तो जो है आपको डिस्प्ले हो जाएगा क्या, हार्ड डिस्क वाला, और एक ही बार आपको मदरबोर्ड वाला डिस्प्ले होगा और एक ही बार जो है वो आपको एलसीडी वाला भी डिस्प्ले होगा। मतलब कि एक एक बार जो है वो आपको रिकॉर्ड देखने को मिलेंगे, दो बार आपको देखने को नहीं मिलेंगे, क्योंकि यहाँ पे जो है डिस्ट्रिक्ट नेम को बोला है तो एक ही बार आपके डिस्प्ले होंगे, दो बार डिस्प्ले नहीं होंगे। नेक्स्ट क्वेरी की अगर हम बात करें तो इसमें बोला गया सेलेक्ट एरिया, फिर लगाया गया है यहाँ पे काउंट फंक्शन, और इसके बाद में देखिए टेबल का नाम मेंशन है कि कौन सी टेबल है, शॉप वाली टेबल है। मतलब कि एरिया को सेलेक्ट करना है और उसको काउंट करना है, कौन सी टेबल से काउंट करना है, शॉप वाली टेबल से काउंट करना है और उसको जो है आपको ग्रुप कर देना है। तो शॉप वाली टेबल से जो है एरिया डिस्प्ले होंगे, लेकिन किस तरीके से होंगे, ग्रुप करके डिस्प्ले होंगे और उनकी काउंटिंग भी ये बताएगा। तो मतलब कि यहाँ पे अगर हम बात करें तो काउंटिंग क्या आएगी, देखिए यहाँ पे मैं बता देता हूँ आपको। तो सीपी आएगा लिखा हुआ और इसकी काउंटिंग जो है 2 आएगी, क्योंकि दो बार आपका सीपी है। जीके की अगर हम बात करें तो जीके लिखा हुआ आएगा और काउंटिंग जो है इसकी 1 आएगी, और नेहरू प्लेस लिखा हुआ आएगा, इसकी काउंटिंग 2 आएगी। तो इस तरीके से ये आउटपुट आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे जो आप लोग देख सकते हैं इस तरीके से आउटपुट आ रहा है। इसके अलावा अगर हम बात करें थर्ड वाले क्वेश्चन की तो इसमें देखिए बोला गया है सेलेक्ट काउंट डिस्टिंक्ट एरिया, मतलब कि डिस्टिंक्ट जो एरिया है बस उन्हीं को काउंट करना है। तो डिस्टिंक्ट एरिया कितने हैं, 3 है। मतलब कि यहाँ पे आप देखिए टेबल में अगर मैं बात करूं तो एक ये हो गया, एक ये हो गया और एक आपका ये हो जाएगा, क्योंकि डिस्टिंक्ट वालों को ही काउंट करना है। तो 3 आपके जो है ऐसे हैं जो कि डिस्टिंक्ट वाले हैं, तो इसका आउटपुट जो है 3 आ जाएगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं काउंट में जो है 3 आउटपुट आ रहा है। तो इस तरीके से जो है इस टाइप के क्वेश्चंस को करते हैं। मतलब कि इस टाइप का क्वेश्चन आपको जरूर देखने को मिलेगा जहाँ पे कि आपको क्वेरी लगाने को बोला जाएगी टेबल पे बेस, या फिर जो है आपको आउटपुट कैलकुलेट करने के लिए बोला जाएगा किसी भी क्वेरी का। तो I hope आप लोगों को इतनी चीज़ क्लियर होगी होगी। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 33 और इसमें बोला गया है what is the work of order by clause. तो सिंपल सी बात है, ऑर्डर बाय क्लॉज का काम क्या होता है, ये क्लॉज जो है डेटा को शॉर्ट करने के लिए यूज होता है असेंडिंग या फिर डिसेंडिंग ऑर्डर में।
अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, जो कि क्वेश्चन नंबर 34। तो इसमें बोला गया है what are the aggregate function, मतलब कि एग्रीगेट जो फंक्शन होते हैं वो क्या होते हैं। तो एग्रीगेट फंक्शन जो है वो मल्टीपल रो फंक्शन को बोलते हैं, जो कि आपके मल्टीपल वैल्यू पर वर्क करते हैं और इन फंक्शन के साथ में हम सेलेक्ट स्टेटमेंट का यूज़ कर सकते हैं। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे name any four aggregate function, मतलब कि कोई भी चार एग्रीगेट फंक्शन के नेम देने हैं। तो यहाँ पे आंसर में आप लोग देख सकते हैं सम है, मैक्स है, मिन है, एवरेज है। इसके अलावा जो काउंट होता है वो भी आपका एग्रीगेट फंक्शन ही होता है। तो इस तरीके से कोई भी फोर एग्रीगेट फंक्शन आप यहाँ पे लिख सकते हैं। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, जो कि क्वेश्चन नंबर 36, और इसमें बोला गया है what do you understand by not null constant, मतलब कि जो नॉट नल कांस्टेंट होता है इसका काम क्या होता है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो नॉट नल जो कांस्टेंट है ये इंश्योर ये करता है कि जो फील्ड है वो नल वैल्यू को एक्सेप्ट नहीं करेगा, मतलब कि जिस फील्ड पे भी आप नॉट नल कांस्टेंट को अप्लाई कर देंगे तो वहाँ पे जो आप नल वैल्यू को स्टोर नहीं कर पाएंगे। तो यही काम होता है नॉट नल कांस्टेंट का। आई होप आप लोग को समझ में आ गया होगा। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 37 की। तो इसमें बोला गया है what is the significance of count function. Count function का जो है आपको यहाँ पे वर्क बताना है। तो देखिए काउंट फंक्शन जो है सिंपली क्या करता है, नंबर ऑफ वैल्यू को काउंट करके बताता है, मतलब कि नंबर ऑफ रिकॉर्ड कितने हैं उनको ये काउंट करता है। एक टेबल में नंबर ऑफ टपल जो होंगे, मतलब कि नंबर ऑफ रिकॉर्ड जो होंगे उनको ये काउंट करता है। जैसे कि यहाँ पे एग्जाम्पल में आप लोग देख सकते हैं, अगर मान लीजिए आप रोल नंबर डाल देते हैं यहाँ पे, तो जो रोल नंबर वाला फील्ड होगा उसमें जितने भी रिकॉर्ड होंगे उनको ये काउंट करके रिटर्न कर देगा। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है how can we delete a table in MySQL, मतलब कि MySQL में अगर हम बात करें तो टेबल को किस तरीके से डिलीट कर सकते हैं। तो बहुत सिंपल से इसका आंसर हो जाएगा we can delete a table in MySQL by using drop statement, मतलब कि जो ड्रॉप स्टेटमेंट होता है इसका यूज करके जो हम टेबल को डिलीट कर सकते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है मॉडिफाई द टेबल एम्प्लॉय, यहाँ पर शॉर्ट में जो है इस तरीके से लिखा हुआ है add another column called grade of varchar type size one into it, मतलब कि एक टेबल है एम्प्लॉय के नाम से और इसमें जो है आपको एक न्यू कॉलम को ऐड करना है जिसका नाम है ग्रेड और उसका डेटा टाइप जो है वेरकर रहेगा, उसका साइज जो है आपको वन डिफाइन करना है। तो इसके लिए स्टेटमेंट किस तरीके से रहेगा, देखिए आप लिखेंगे अल्टर टेबल, क्योंकि यहाँ पे जो हमें टेबल को अल्टर करना है, मतलब कि टेबल में मॉडिफिकेशन करना है, और किसमें मॉडिफिकेशन करना है, स्ट्रक्चर में मॉडिफिकेशन करना है, तो इसीलिए यहाँ पे अल्टर स्टेटमेंट का यूज होगा। तो हम लिखेंगे अल्टर टेबल, टेबल का नाम लिखेंगे, फिर लिखेंगे ऐड कॉलम, मतलब कि जिस कॉलम को ऐड करना है तो उसके लिए यहाँ पे लिख देंगे ऐड कॉलम और कॉलम का नेम, और उसके बाद में जो है उसका डेटा टाइप डिफाइन कर देंगे और जो साइज़ दिया गया है वो साइज़ यहाँ पे डाल देंगे। तो इस तरीके से आप स्टेटमेंट लिख देंगे। इससे क्या होगा, जो कॉलम होगा ग्रेड के नाम से वो आपके टेबल में ऐड हो जाएगा। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 40 की। तो इसमें बोला गया है write the statement to drop the table employee, मतलब कि एम्प्लॉय के नाम से आपके पास में टेबल है, इसको डिलीट करना है तो कमांड क्या रहेगी। तो इसके लिए बहुत ही सिंपल सा स्टेटमेंट होगा, सभी को पता होगा कि टेबल को डिलीट करने के लिए हम ड्रॉप स्टेटमेंट का यूज़ करते हैं। हम लिखते हैं ड्रॉप टेबल और टेबल का नाम, इतना लिख के एंटर करेंगे तो आपकी क्या होगी, टेबल डिलीट हो जाएगी। आई होप आप लोग को ये भी समझ में आ गया होगा। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 41 की। तो 41 क्वेश्चन में पूछा गया how can we delete a record in MySQL, मतलब कि MySQL में किसी भी टेबल में से अगर हमें कोई रिकॉर्ड डिलीट करना है तो हम किस तरीके से करेंगे। तो यहाँ पे जो इस काम के लिए हम क्या कर सकते हैं, डिलीट कमांड का यूज़ कर सकते हैं।
मतलब कि डिलीट कमांड का यूज़ करके हम किसी भी टेबल में से रिकॉर्ड को डिलीट कर सकते हैं। तो I hope आप लोग को ये भी चीज़ समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है how can you eliminate duplicate record in a table with the select query. मतलब कि किस तरीके से जो आप अपनी क्वेरी में डुप्लीकेट रिकॉर्ड को जो है एलिमिनेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो है इस काम के लिए हम क्या करते हैं, डिस्टिंक्ट क्लॉज का यूज़ करते हैं। डिस्टिंक्ट क्लॉज का यूज़ करके जो हम इस काम को कर सकते हैं। इससे क्या होता है, जो आपकी डुप्लीकेट वैल्यूज़ होती हैं वो डिस्प्ले आपकी क्वेरी में नहीं होती हैं, जो कि मैं आपको ऑलरेडी बता ही चुका हूँ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 43। इसमें पूछा गया है व्हाट इज रिजल्ट सेट, मतलब कि रिजल्ट सेट क्या होता है। तो इसके बारे में मैं आपको बता चुका हूँ कि देखिए क्या होता है रिजल्ट सेट। रिजल्ट सेट जो है वो आपका एक तरीके का लॉजिकल सेट ऑफ रिकॉर्ड होता है, मत-, मतलब कि कह सकते हैं एक तरीके की टेबल होती है जो कि किसी क्वेरी को लगाने से आती है। मतलब कि कोई भी क्वेरी आपने लगाई है तो उससे जो डेटा फैच होकर आता है उस पूरे डेटा को ही रिजल्ट सेट बोलते हैं। तो I hope आप लोगों को रिजल्ट सेट भी क्लियर हो गया होगा। बात करते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 44 की। तो इसमें बोला गया है which file slash module do we import in Python script to establish MySQL Python connectivity. मतलब कि MySQL के साथ में पाइथन का कनेक्शन अगर हमें करना हो तो कौन से मॉड्यूल को जो हम इंपोर्ट करते हैं। तो इसके लिए देखिए हम क्या करते हैं, MySQL dot connector जो है मॉड्यूल को इंपोर्ट करते हैं, या फिर जो है आप इस मॉड्यूल को भी इंपोर्ट कर सकते हैं जो कि है MySQL DB। तो इनमें से कोई सा भी आंसर आप लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 45। तो इसमें पूछा गया है which record will be get inserted in the table by following code. मतलब कि यहाँ पे जो कोड लिखा हुआ है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इस तरीके से कोड लिखा हुआ है। तो इस कोड के एग्जीक्यूट होने से कौन सा रिकॉर्ड जो है वो आपके टेबल में इंसर्ट होगा। तो यहाँ पे देखिए बहुत सिंपल सी चीज़ है, ये सारी चीज़ें आपको पता ही है कि यहाँ पे हम क्या करते हैं, पहले जो है मॉड्यूल को इंपोर्ट करते हैं, उसके बाद में जो कनेक्ट फंक्शन लगाते हैं उसमें चार आर्गूमेंट रहते हैं। तो ये सारी बेसिक चीज़ें हैं। कर्सर को क्रिएट करते हैं और उसके बाद में यहाँ पे क्वेरी को एग्जीक्यूट कराते हैं। तो क्वेरी को एग्जीक्यूट कराने के बाद में देखिए यहाँ पे हो क्या रहा है, इंसर्ट इनटू लिखा गया है, मतलब कि डेटा को डाला जा रहा है। और क्या डेटा डाला जा रहा है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये डेटा डाला जा रहा है। मतलब कि यहाँ पे जो बुक एंटर की जा रही है उसमें जो टाइटल है वो उषा काला और उसका जो I S B N number है वो आपका ये है। तो यही वाला रिकॉर्ड जो है वो आपके टेबल में इंसर्ट होगा। इसके आंसर में जो है बस आपको इतना ही लिख देना है। अगर इस तरीके से कोई भी क्वेश्चन दिया हुआ है तो वहाँ पे आपको देख लेना है कि क्या चीज़ इंसर्ट हो रही है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, जो कि है क्वेश्चन नंबर 46। तो देखिए इसमें बोला गया है कि आपको जो है एक डेटाबेस क्रिएट करना है जिसका नाम रहेगा टैक्स डीबी, और साथ ही आपको एक टेबल क्रिएट करनी है इस डेटाबेस के अंदर जिसका नाम रहेगा एम्प्लॉय। मतलब कि जो डेटाबेस आप क्रिएट करेंगे उसी के अंदर आपको टेबल क्रिएट करनी है एम्प्लॉय के नेम से, और उसके अंदर ये सारे आपके फील्ड रहेंगे। क्या क्या फील्ड है, फर्स्ट नेम है, लास्ट नेम है, एज है, सेक्स है और इनकम है, ये फील्ड रहेंगे। और ये काम जो है आपको एसक्यूएल और पाइथन की कनेक्टिविटी के साथ में करना है। तो किस तरीके से करेंगे, तो देखिए इस काम को करने के लिए सबसे पहले तो जो है आप क्या करेंगे, MySQL connector को इंपोर्ट कर लेंगे और इसको देखिए यहाँ पे इंपोर्ट एज अ ए करा है, मतलब कि यहाँ पे रिनेम करके इंपोर्ट कर लिया है। और इसके बाद में देखिए यहाँ पे कनेक्ट फंक्शन लगाया है और कनेक्ट फंक्शन में आपको पता ही है क्या करते हैं, हम चार आर्गूमेंट डालते हैं। पहला आर्गूमेंट रहता है होस्ट, तो होस्ट में लिख देते हैं लोकल होस्ट।
यूजर रहता है सेकंड आर्ग्यूमेंट जिसमें कि हम रूट लिखते हैं, फिर आपका पासवर्ड रहता है थर्ड आर्ग्यूमेंट, उसमें हम पासवर्ड डाल देते हैं, पासवर्ड आप कुछ भी डाल सकते हैं। और उसके बाद में आप डेटाबेस लिखते हैं जो कि आप क्रिएट करना चाहते हैं। तो यहाँ पे हमने डेटाबेस लिख दिया है। इसके बाद में कर्सर ऑब्जेक्ट क्रिएट करते हैं, फिर हम जो है क्वेरी को एग्जीक्यूट कराते हैं। तो क्वेरी को एग्जीक्यूट कराने के लिए हमने क्या लिखा है, देखिए क्रिएट टेबल एम्प्लॉय, और एम्प्लॉय करने के बाद में यहाँ पे जो फील्ड है वो सारे यहाँ पे डाल दिए हैं। तो इस तरीके से होगा क्या, ये क्वेरी आपकी एग्जीक्यूट होगी और क्या होगा, इस वाले डेटाबेस के अंदर ये आपकी टेबल क्रिएट हो जाएगी। तो इस तरीके से ये सारा काम करने के बाद में जो है यहाँ पे आप कमिट फंक्शन लगा देंगे। कमिट का मतलब होता है कि जो भी काम यहाँ पे करा है वो सबको आप परफॉर्म कर दो। तो इस कोड को लिखने से जो है आपका डेटाबेस एंड टेबल क्रिएट हो जाएंगी। I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 47 की। तो इसमें पूछा गया है what is the significance of using connect function, मतलब जो कनेक्ट फंक्शन होता है या फिर आप कह सकते हैं कनेक्ट मेथड होता है, इसका काम क्या होता है। तो कनेक्ट फंक्शन की अगर हम बात करें तो ये जो है आपको स्टैब्लिश करवाता है कनेक्शन विद माईएसक्यूएल डेटाबेस, मतलब कि डेटाबेस के साथ में अगर आपको कनेक्शन करना है तो उसके लिए आपको कनेक्ट फंक्शन का यूज़ करना पड़ता है। तो I hope आप लोग को कनेक्ट फंक्शन का भी यूज़ समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, जो कि क्वेश्चन नंबर 48। तो इसमें बोला गया है what is the role of execute function. तो देखिए एग्जीक्यूट फंक्शन जो है वो हेल्प करता है क्वेरीज को एग्जीक्यूट करने में, मतलब कि माई एसक्यूएल में जो आप क्वेरी एग्जीक्यूट कराते हैं तो उनको एग्जीक्यूट करने में जो है आपका एग्जीक्यूट फंक्शन ही हेल्प करता है। इसी की हेल्प से जो हम क्वेरी को एग्जीक्यूट कराते हैं जब हम पाइथन और एसक्यूएल की कनेक्टिविटी के साथ में डेटाबेस पर वर्क करते हैं। तो I hope आप लोग को क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो देखिए यहाँ पे बोला गया है कि इस तरीके से आपके सामने टेबल है और इसके अंदर ये रिकॉर्ड है। अब आपको बोला गया है कि यहाँ पे आउटपुट क्या आएगा, अगर ये जो कोड है एग्जीक्यूट होता है तो आउटपुट क्या आएगा। तो यहाँ पे देखिए आउटपुट की अगर हम बात करें तो यहाँ पे लगाया गया है फैच वन मेथड को, मतलब कि यहाँ पे ऊपर की चीज़ आपको पता ही है कि कनेक्टिविटी की गई है, उसके बाद में कर्सर ऑब्जेक्ट को क्रिएट किया गया है, उसके हेल्प से यहाँ पे क्वेरी को एग्जीक्यूट कराया गया है और क्वेरी में देखिए लिखा गया है सेलेक्ट स्टार फ्रॉम बुक, मतलब कि यहाँ पे पूरा का पूरा डेटा जो है वो आपका एक्सेस किया जा रहा है और फैच वन मेथड की हेल्प से एक एक रिकॉर्ड करके एक्सेस किया जा रहा है। लेकिन यहाँ पे देखिए आपका लूप लगा हुआ है, मतलब कि ये कह रहे हैं जब तक कि नन ना हो जाए, मतलब कि जो रिकॉर्ड है वो जब तक आपके खाली ना हो जाए तब तक क्या करो, इस लूप को चलाते रहो। तो इसका सिंपल सा मतलब ये हुआ कि जो टेबल है इसमें से सारे रिकॉर्ड जो है आपके वन बाय वन एक्सेस हो जाएंगे, मतलब कि आउटपुट में ये सारे रिकॉर्ड आएंगे और किस फॉर्म में आएंगे, ये टपल की फॉर्म में आएंगे। मतलब कि जो रिकॉर्ड है वो आपके टपल की फॉर्म में आएंगे। क्यों आएंगे? क्योंकि यहाँ पे देखिए आपका फैच वन मेथड लगा हुआ है, तो फैच वन क्या करता है, टपल की फॉर्म में रिजल्ट को रिटर्न करता है। तो इसीलिए यहाँ पे जो है आपको इस तरीके से आउटपुट देखने को मिलेगा, मतलब कि जो आउटपुट आएगा वो आपका कुछ इस तरीके से आएगा। तो I hope आप लोग को ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं लास्ट क्वेश्चन की। तो इसमें पूछा गया है what is the difference between fetch one and fetch all method, मतलब कि जो फैच वन होता है और जो फैच ऑल मेथड होता है इनमें डिफरेंस क्या होता है। तो दोनों के बारे में मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, लेकिन यहाँ पे जो है थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ मैं। देखिए फैच वन की अगर हम बात करें तो ये क्या करता है, एक बार में एक ही रिकॉर्ड को रिटर्न करता है, मतलब कि जो रिजल्ट सेट होता है जहाँ से ये रिकॉर्ड को लेके आता है वहाँ से एक बार में एक ही रिकॉर्ड को लाता है और किस डेटा टाइप में लाता है, डबल डेटा टाइप की फॉर्म में ये लेके आता है। इसके अलावा अगर हम बात करें फैच ऑल की, तो ये क्या करता है, सारे के सारे रिकॉर्ड को फैच कर लेता है रिजल्ट सेट से और ये भी जो है आपकी टपल की फॉर्म में रिकॉर्ड को रिटर्न करता है, लेकिन ये जो है लिस्ट ऑफ टपल रिटर्न करता है, मतलब कि जो आपका डेटा टाइप आएगा वो लिस्ट वाला आएगा, लेकिन लिस्ट के अंदर क्या होंगे, आपके टपल होंगे। तो अगर आपसे इसका डेटा टाइप पूछ लिया जाए तो आप बताएंगे लिस्ट डेटा टाइप, लेकिन उसके अंदर जो है आपके टपल रहते हैं। अगर एक रिकॉर्ड को एक्सेस कर रहे हैं लिस्ट के अंदर से तो वो आपका टपल टाइप का होगा। तो I hope आप लोगों को ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। तो स्टूडेंट इसी के साथ जो हमने सारे क्वेश्चन कर लिए हैं, मतलब कि जो आपके 50 क्वेश्चन थे वो यहाँ पे कवर हो गए हैं। तो सारे के सारे क्वेश्चन मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिए हैं, I hope आप लोग को समझ में आ गए होंगे। तो स्टूडेंट आज के इस वीडियो में इतना ही, और आपके exam के लिए ऑल the best, अच्छे से exam को आप लोग करना।